नमच्का दोस्तों मैं हुआ मतार आप देखिराए डियाड़ू कि इन्फिनिक्स ने हाल फिलार में लॉंच किया है वन अप द चीपेस्ट 32 इंच स्मार्ट टीवी विच इस इन्फिनिक्स 32 Y1 स्मार्ट टीवी और फ्लिपकार्ड जिसका स्पिशल प्राइस किया गया 8,900 कर सकते हैं यह 24 इंच का मॉनिटर है बट चीज मैं बताना चाहूंगा टीवी इस नॉट रेकमेंड़ेड टू यूज एसे मॉनिटर मैं कभी किसी को भी रेकमेंड नहीं करता हो कि आप टीवी को ऐसे मॉनिटर की से इस्तेमाल करो मॉनिटर एक अलग चीज होता है यह मेरा परसेनल ओपीनियन है तो मैं आपको रेकमेंड नहीं कर सकता नेक्स्ट सवाल है ब्लूटूथ वाइफाई लैंड के बारे में कनेक्टवीटी सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा जो सवाल आया था वुच इस अभी तक चेक किया है ब्लूटूथ कनेक्टिवीटी इस डिव ट्रिट कंवेटा फियर इस के पासकते हैं और दो चीज में आपको बता है पर इंटर नेट के मदस से भी पासकते हैं और दो चीज में आपको बताऊ तो यहां पर तीन अलग-अलग HDMI port दिया गया है जो आप अलग-अलग connectivity के लिए इस्तमाल कर सकते हैं इन में से एक HDMI port है जो ARC support करता है ARC high definition music transfer करने के लिए मिलता है अगर आपके पास कोई अच्छा home theater है जहां पर HDMI port है जो ARC support करता है तो HDMI cable के मंदद से आप इस TV से connect कर सकते हाई डिफिरेंशन साउंड सुनने के लिए तो यह ARC option भी यहां पर available है आई तर 3.5 mm jack है उसको लगा कि आप कोई भी home theater में music वैडली चला सकते हैं वैडलेसली नहीं चला सकते हैं नेक्स्ट है video resolution अगर video resolution देखा जाए यह मैंने YouTube से चला है this is basically 8 के video तो definitely 8 के तो आपको नहीं मिले का यहां पर जो maximum resolution इस TV में मिलता है मैंने अभी तक जितना चेक किया which is this यहां पर आप full HD 60 fps में video play कर सकते हैं and video viewing experience बहुत बढ़िया है काफी crisp and sharp है and display को आप अपने ही साब से color tone को अपने ही साब से brightness को अपने ही साब से आप control कर सकते हैं कुछ preset है standard है movie है sports है यह मैं अभी standard में देख रहा हूँ मैं जब से मुझे मिला मैं standard में देख रहा हूँ and overall price range की साब से आपको picture clarity काफी बढ़िया मिलेगा लेकिन मैं फिर से बता रहा हूँ पहले question की जवाब में कि यह वाला as a monitor की साब से मैं strongly recommend नहीं करता मोनीटर अगर थोड़ा सा high refresh होगा मुझे लगता है थोड़ा सा sound performance के बार में यहां पर दो box speaker दिया गया 10 watt plus 10 watt मतलब 20 watt का box speaker दिया गया जो dolmi sound support करता है and 32 inch का smart tv जिसका price लगबग 8100 रुपे के आसपास है इस type का sound मिलना बहुत मुश्किल है यह काफी loud है मैं फिर से आपको play करके एक बाद सुनाता हूँ यह भी जिस्ट 2-3 परसेंट मैं घर में जनरली 5 परसेंट तक सुनता हूँ मतलब इतना तक सुनता है से अधा मिरे को नहीं लगता है now let me increase the sound this is around 50% में हुआ अभी sound यहाँ पर दिया कहें sound बहुत loud है and मैं शूर हूँ अगर आपका छोटा सा घर है 10x10 का भी घर है अलग से home theater का ज़रूरत नहीं पड़ेगा यह sound more than sufficient sound quality is really good इसके अलाबा और एक चीज़ में आपको दिखा दो अगर आप settings पे जाते यहाँ पर standard है soccer है movie है music है आप अपनी इसाब से control कर सकते इसको customize कर सकते यूजर के अंदर जाके आप अपनी इसाब से equalizer को set कर सकते है so you'll get different different options so sound performances tv का बहुत बढ़ी है इस price range की साब से रेम और रॉम के बारे में बहुत किसी ने पूछाता है इस टीवी में 4GB का internal storage दिया गया है and 512 MB का RAM मलता है तो यह आपको flip card में मिल जाएगा flip card के description पे नीचे section में आपको मिल जाएगा कि यहां पर जब प्रॉश्य से दिया गया है उसकी साथ-साथ यहां पर 512 MB का RAM है एक एक जीबी का RAM नहीं और 4GB का internal storage है अभी बात करते हैं OTG support के बारे में यहां पर यह है keyboard and यह है mouse and अगर keyboard and mouse देखा जाए मैं हम लोग जैसे web browsing करते हैं या फिर कोई भी form fill up करना या फिर application submit करना यह सब चीज आप यहां पर कर सकते हैं depends on your network speed मैंने अभी तक यहां पर जितना देखा है it works pretty fine जी हां mouse connectivity थोड़ा सा आपको up down हो सकता क्योंकि we are not used to but overall अगर देखा जाए यहां पर आप कोई भी चीज अगर पढ़ना है कोई भी चीज अगर आपको देखना है that definitely आप इसको चेक आउट कर सकते हैं तो mouse and keyboard both are working pretty fine यहां पर आपको दो USB port मलता है जिसके मदद से आप additional चीज़े आटाच कर सकते हैं उसकी साथ साथ अगर आप चाते हैं तो pen drive मतलब मैंने यहां पर 64GB का pen drive आटाच किया है pen drive काफी अच्छे तरीके से चला कोई भी दिक्कत नहीं आया अभी मैं आटाच करने वाला हो यह वान टीबी का हाड ड्राइव है हाड ड्राइव का आटाच करके अभी जल्दी से जाता है यहां पर मीडिया के अंदर देखते हाड ड्राइव सपोर्ट किया है के नहीं नहीं हाड ड्राइव यहां पर सपोर्ट नहीं कर रहा है यहां पर जल रहा है बट सम्हाव वान टीबी का जो हाड ड्राइव है यहां पर सपोर्ट नहीं कर रहा है ल अब देखो यहां पर कुछ कुछ अप्लिकेशन से अवेलेबल है प्राइम वीडियो यूट्यूब जी फाइब सोनी लिए लेकिन अभी दो अप्लिकेशन जो सबसे जादा हम लोग इस्तिमाल करते हैं चलो मैं नेट्फ्लिक्स छोड़ दीता हो थोड़ा महंगा है कुछ कुछी एप से गिना चुना 20-25 एप होगा जैसे पांस साथ आप आप जानते हो बागी सब आपस आप नहीं जानते तो एपस यहां पर काफी लिमिटेट है आई डोनो फ्यूचर में वह लोग अपडेट देंगे कि नहीं दूसरे एपस यहां पर एड़ करेंगे कि यहां पर देखो होस्टार जीफाइब सभी कूछ है मैं जनरली होस्टार को यहां पर देखता हूं तो होस्टार आप चाते हैं तो यहां पर फुल फ्लेज़ जो होस्टार है वह आप यहां पर चेक कर सकते हैं उसके बाद यहां पर आप लॉग इन कर सकते हैं लॉग इन कर यहां पर आप देख सकते हैं खाली यही नहीं मैं आपको और चीद बताता हूं जो है Netflix तो कल मैंने यहां पर Netflix चलाया था टेस्ट करने के लिए अभी देखिए एप का experience and browser के experience definitely same तो नहीं होगा थोड़ा सा आपको चलाता है जैसे होता है यहां पर आपको sign-in करना पड़ता है उसके बाद आपको वीडियो करना पड़ता है जैसे होट सटार में होता है यहां पर आपका same है वह आप यहां पर कर सकते हैं बद मैं फिर से सकते हैं अभी और एक million dollar question है यहां पर अब थाड़ पर्टी अप्लिकेशन इंस्टॉल कर पाएंगे के नहीं अभी थाड़ पर्टी अप्लिकेशन मतलब आपको टोटल तीन option मिलता है एक option मिलता है movies का मतलब जो videos उसका उसके बाद है photos का और उसके बाद है music का यह तीन ओप्षन मिलता है तो यहां पर अलग से आपको वह application देखने का कोई option नहीं मिलता है मतलब अगर आपके वहां पर कुछ application है जो आपने रखा है वह आप यहां पर नहीं दे सकते हैं यहां पर अगर खाली movie है picture है या फिर music है वही चीज़ यहां पर view होता है इसका मतलब यह है जो third party application से वह आप यहां पर for the timing इंस्टाल नहीं कर पाएंगे मैंने बहुत जादा कोशिश किया अलग अलग तरीके से बट somehow third party कोई भी application यहां पर मैं इंस्टाल नहीं कर पाया बट मेरा testing अभी जाड़ी है future में अगर ऐसा कुछ में success मुझे मिलता है तो अब full HD content enjoy कर पाएंगे उसमें कोई भी दिक्क्रत नहीं है मुझे अविताब कोई प्रॉब्लम नहीं है एंड 8,900 के इसाब से मैं बोलूगा यह tv काफी एक बहतर tv है जी हम लोग यहां पर android expect नहीं कर सकते क्योंकि इसका price काफी कम आई थिक thompson ने भी same price मैं थिक 9000 में ऐसा भी feature मिलता है तो definitely यह tv काफी एक बढ़िया option है और यहां पर सभी टाइप का feature मिलता है future में अगर इंफिनिक्स यह लिनाइस बेर अपर इंकुलूड होता है तो और भी अच्छा होगा अभी होगा के नहीं होगा उसके बार में तो मुझे पता नहीं for the timing मेरे तरफ से thumbs up है अच्छा TV है वही से मैं पता है pros and cons मिला के कोई product होता है 100% तो यह 100% कोई भी product perfect नहीं होता और एक product सबको खुश नहीं कर सकता इवन मैं आपको यह भी पता सकते हैं अगर आपके घर में elder कोई है ज्यादा manga TV आपको नहीं लेना ममी पापा के लिए लेना तो यह वाल तीवी आप ले सकते हो तीवी लेके आनम सोंको गिफ्ट कर सकते हो वो लोग generally set up box लाके देखेंगे या समार्ट आगर YouTube YouTube यह सब लेख पाएंगे जयाता है शोनी में सीरियल आई जाता हो दीख पाएंगे तो यह तो यह था करेंगो उसको भी आने वाले दिनों में अगर कोई वीडियो बना तो उसमें कॉवर करने का सो इस वीडियो में अभी तक लिए इतना है दिसे और उस्ट अभी साइनिया को में डिया डाग होप तस्यों इन्माइ नेक्स्ट वीडियो बाइए